नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका इंडिया.com में, मैं हूँ आपके साथ आपका अपना जोतिश गुरू शिरोमाई सेचिन मित्रो, आज हम बात करेंगे फुल मून और सूपर मून के विशे में जी हाँ, आज कल आप सुन भी रहे होंगे और चर्चा का विशे भी बना हुआ है कि सूपर मून और फुल मून होता क्या है तो भाई इस मून पर, इस चंदर्मा पर आज आपको संपून जानकारी देने का प्रयास करते हैं देखिए, सबसे पहले आपको बताते हैं कि फुल मून होता क्या है फुल मून को आमतोर पर चंदर्मा के एक चक्र पूरा होने का प्रतीक माना गया है यानि कि चंदर्मा जब अपनी एक आवरती पूरा करते हैं, तो पौन जो है पौनिमा हो जाती है इस दिन चंदर्मा धरतीक से जगमगाता हुआ प्रतीत होता है ऐसा तब होता है जब पृथिवी परिकर्मा करते हुए सूरिय और चंदर्मा के बीच में आ जाए यानि कि जब पूर्णिमा होती है तो सूपर्मून होता है इस दिन चंद्रमा रात के समय सामाने से अधिक बड़ा दिखाई देता है और ज़्यादा चमकिला दिखाई देता है आपने देखा भी होगा हमें एक तरह का ओप्टिकल इल्यूजन मानते हैं मित्रो इसे एक तरह क प्रिथवी के बेहद पास पहुंच जाता है और लगभग आम दिन के तौर पर 14 प्रतिशक तक बड़ा दिखाई देता है और लगभग 30 प्रतिशक तक यह ज़्यादा चमकदार दिखने लगता है तो मित्रो इस सूपर्मून डे पर आपको कुछ न कुछ उपाए जरूर क लगए जैसा कि आप जानते हैं चंद्रमा जो है मन का खारक है हमारे शरीर में जलतत्व को कफ को नियंतरित करता है यही चंद्रमा तो इसी चंद्रमा को प्रसंद करने के लिए आप सूपर्मून डे पर फुल्मून डे पर कुछ न कुछ उपाए जरूर करियेगा क्योंकि इस दिन चंदर्मा जो है अपनी सोले कलाओं से संफूर्ण होता है तो मित्रो क्या करना है उपाए सबसे पहले आप इसे नोट करें जब भी आपको महसूस हो कि मनें स्थिती खराब हो रही है जी हाँ आपका मन व्यथित है पीडित है कही न कहीं आप डिप्रेशन की और जब जाते हैं तो आपको ओम श्रांग श्रिंग श्रौंग सेच चंदर्म से नमा इस मंत्र का रुद्राक्ष की माला या सफेद चंदन की माला से एक माला जाब जरूर करना चाहिए और चंदर्मा को एक चांदी के लोटे से आप अर्ग भी दीजिए ये छोटा सा उपाय करने से आपकी मनेस्तिती बहुत बेतर होगी चंदर्मा की विशेश किरपा होगी और कहीं न कहीं जो आपका डिप्रेशन था मानसिक तनाव था वो दिन प्रते दिन कम हो जाएगा तो मित्रो आज हमने आपको बताया कि फुल मून और सुपर मून होता क्या है और इसका भरपूर आप कैसे फाइदा उठा सकते हैं तो जुड़े रहें इंडिया.com के साथ दीजिये इजाजत नमस्कार